आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अपने वेबसाइट का जो हेडर होता है उसे कस्टमाइज कैसे करते हैं, तो इसी के बारे में आज हम यहाँ पे बताएंगे। ऐसे अपनी वेबसाइट का जो हेडर होता है उसे कस्टमाइज करने के लिए बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं जिससे कि अपने हेडर को हम लोग कस्टमाइज कर पाएंगे। तो दोस्त अगर आप भी चाहते हैं अपने वेबसाइट को हेडर को कस्टमाइज करना तो दोस्त आप इस वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। मेरा नाम रंजन कुमार है और आप देख रहे हो। तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्त अपने वेबसाइट पर आते हैं और आपको दिखाते हैं कि मेरा जो वेबसाइट का हेडर है कुछ इस तरह से भी दिख रहा है। तो अगर हम लोग चाहते हैं इस हेडर को कस्टमाइज करना है तो अपने पास बहुत सारे ऑप्शंस है जिससे कि अपने हेडर को हम लोग कस्टमाइज कर सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ दो तरीका जिससे कि आप अपने हेडर को कस्टमाइज बहुत ही आसानी से कर पाएंगे। पहला जो तरीका मैं दोस्त बताऊंगा, आप जो थीम यूज कर रहे हैं ना, थीम भी एक हेडर कस्टमाइज करने के लिए एक अपने को ऑप्शन से देता है। लेकिन क्या होता है कि थीम जो अपने को एक ऑप्शन से देता है हेडर कस्टमाइजेशन के लिए, तो वहाँ पे एक लिमिटेशन होता है, उस लिमिटेशन के अंदर ही हम लोग अपने हेडर को कस्टमाइज कर पाएंगे। और जो दूसरा तरीका है, हम लोग यहाँ पे एलिमेंटर यूज करने वाले हैं, एलिमेंटर से फुली कस्टमाइज कर पाएंगे और अपने तरीके से हेडर को कस्टमाइज करके बना सकते हैं। तो दोस्त चलिए हम लोग सबसे पहले यहाँ पे हम आपको बता दें कि जो हमारा थीम है अस्ट्रा थीम है, तो इस अस्ट्रा थीम से हम लोग हेडर को कैसे कस्टमाइज करेंगे। तो उसके लिए दोस्त अपने को क्या करना है कि अपने वेबसाइट को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद दोस्त यहाँ पे कस्टमाइज के एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे हम क्लिक करेंगे तो यहीं से हम लोग अपने हेडर को कस्टमाइज करने वाले हैं। तो यहाँ पे हमने कस्टमाइज पर क्लिक किया तो यहाँ पे कस्टमाइज वाला जो टूल बार है यहाँ पे साइड में ओपन हो चुका है। तब अपने को यहाँ पे एक ऑप्शंस मिलेगा हेडर बिल्डर के नाम से, तो अपने को क्या करना है कि उस हेडर बिल्डर पे क्लिक कर देना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे हेडर बिल्डर पे क्लिक कर दिया तो ये जो हेडर बना हुआ है ना, हेडर बिल्डर से बना हुआ है। तब यहाँ पे देखेंगे कि साइट टाइटल लोगो डाला हुआ है, जो कि यहाँ पे लोगो जो दिख रहा है यहाँ पे लोगो डाला गया है। उसके बाद यहाँ पे प्राइमरी जो मेन्यू है यहाँ पे दिख रहा होगा, ये वाला प्राइमरी मेन्यू हो गया। उसके बाद यहाँ पे कार्ट का एक बटन दिया गया है, जो कि यहाँ पे कार्ट, जो भी कार्ट में हम लोग ऐड करते हैं प्रोडक्ट, वो वाला यहाँ पे ऑप्शन शो होगा। अगर हम चाहते हैं कि ये जो मेनू है मेरा यहाँ पे मैं रख दूँ, नीचे वाले में रख दूँ, तो ये जो मेरा मेनू है नीचे में आ जाएगा। अगर मैं इस साइट टाइटल को यहाँ पे रख दूँ तो मेरा साइट टाइटल जो है कुछ इस तरह से यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह से हम लोग हेर फेर कर सकते हैं, या तो हम लोग अगर पूरा फ्रेश अगर मेनू को क्रिएट करना चाहें तो वो भी हम लोग कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ से सब चीज़ हटा दिया तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ से भी कुछ भी नहीं ऐड हुआ है, क्योंकि यहाँ पे जो मेरा नेट है थोड़ा सा स्लो चल रहा है। ऐसे यहाँ पे आपको लाइव दिखता है आप जो भी करते हैं। तो मैं एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ इसको। तो अभी दोस्त आप देखेंगे जो हम लोगों का हेडर था यहाँ पे हेडर में कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो हम लोग फिर से यहाँ पे हेडर बिल्डर पे आते हैं और हम लोगों को जिस तरह से भी हेडर बनाना है उस तरह से हम लोग यहाँ पे बना सकते हैं। जैसे ये जो पहला ऑप्शन मिलता है तो हम लोग यहाँ पे जो भी चीज़ें रखना चाहते हैं रख सकते हैं। अगर हम लोग साइड लोगो ही रखना चाहते हैं तो यहाँ पे साइड लोगो टाइटल पे क्लिक कर देंगे तो हम लोगों का साइड लोगो टाइटल वाला यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा।
और यहाँ पे कार्ट का बटन था, तो यहाँ पे अगर हम लोग कार्ट का बटन यहाँ पे डाल दें तो कार्ट का बटन आ जाएगा। जैसे कि हमने कार्ट पे मैंने क्लिक किया और हमारा जो कार्ट वाला बटन है यहाँ पे आ चुका है। और अगर हम लोग सेंटर में फिर से मेनू को रखना चाहें तो यहाँ पे प्राइमरी मेनू अगर हम पे क्लिक कर दें तो यहाँ पे हमारा प्राइमरी मेनू जो होगा यहाँ पे आ जाएगा, लोड हो गया। तो यहाँ पे मैंने बॉर्डर कलर भी यहाँ पे दे दिया और उसके बाद आप जिसमें चाहें उसको आप उठा के यहाँ पे इस तरह से आप रख सकते हैं, जहाँ पे भी चाहें आप इस तरह से रख सकते हैं। और उसके बाद आप इसको अपडेट कर यहाँ पे पब्लिश कर दीजिए। तो इससे क्या होगा कि जो भी आप हेडर बनाएंगे यहाँ से अपने थीम के द्वारा तो यहाँ पे शो होना शुरू हो जाएगा। कुछ इस तरह से यहाँ से कट करके बाहर आ जाइए। सेम ऐसे ही आप फुटर बिल्डर से अपने फुटर को क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों ने जो चेंजेस किया था इसके अंदर, दूसरा जो ऑप्शन है एलिमेंटर के द्वारा हम लोग करेंगे। तो यहाँ पे अपने वेबसाइट के डैशबोर्ड में चलते हैं। तो अब एलिमेंटर से करने के लिए दोस्त आपके पास प्रो एलिमेंटर होना चाहिए। अगर आपके पास प्रो एलिमेंटर नहीं है तो दोस्त इसका भी मैं अल्टरनेटिव आपको बता देता हूँ। आपको क्या करना है कि यहाँ पे प्लगइन सेक्शन में चल रहा है, तो अभी यहाँ पे देखेंगे कि मेरे पास जो एलिमेंटर अभी इंस्टॉल है वो मेरे पास अभी फ्री वाला इंस्टॉल है। हम यहाँ पे चलते हैं अपने इंस्टॉल प्लगइन्स के अंदर चल के आपको दिखा देते हैं। अब यहाँ पे मेरे पास जो आप देखेंगे प्लगइन जो है elementor free वाला है, तो यहाँ पे प्रो वाला मेरे पास एलिमेंटर प्रो एलिमेंटर मैंने इंस्टॉल नहीं किया है। अगर दोस्त आप चाहते हैं कि प्रो एलिमेंटर यूज करके आप अपने हेडर को कस्टमाइज करने के लिए, तो दोस्त आप यहाँ से themeraja.com की वेबसाइट पे आ जाइएगा और यहाँ पे एलिमेंटर प्रो मात्र आप 99 रुपये में आप यहाँ से बाई कर सकते हैं और यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्त आपको बहुत ही कम प्राइस में कोई भी थीम और कोई भी प्लगइन आपको मिल जाता है, तो आप यहाँ से बाई कर सकते हैं themeraja.com से। तो चलिए अपनी वेबसाइट के डैशबोर्ड में आते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको यहाँ पे फ्री में सब चीज़ बताऊं, मतलब यहाँ पे एलिमेंटर प्रो यूज ना करूं, तो दोस्त मैं आपको यहाँ पे फ्री में ही बता देता हूँ। यहाँ पे अपने को ऐड न्यू प्लगइन पे क्लिक करना है। यहाँ पे हम लोग एलिमेंट्स किट भी यूज कर सकते हैं, उससे भी हम लोग अपना हेडर को क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे क्या करना है कि आपको हेडर फुटर सर्च कर लेना है। अब आप यहाँ पे देखेंगे Elementor header and footer builder, तो आप इसको भी इंस्टॉल करके अपना हेडर को क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बहुत सारे प्लगइन्स मिल जाता है जिसके द्वारा आप अपने हेडर को क्रिएट कर सकते हैं। दूसरा एक और मैं प्लगइन बता देता हूँ, उससे भी आप लोग कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है एलिमेंट्स किट। तो हमने यहाँ पे सर्च कर दिया एलिमेंट्स किट। तो आप एलिमेंट्स किट सर्च करेंगे तो यहाँ पे एक एलिमेंट्स किट के नाम से एक यहाँ पे एडन आपको मिलेगा, जिसको इंस्टॉल कर लेना है। तो आप जो मैं पहले वाला प्लगइन बताया था उससे भी आप अपने हेडर को क्रिएट कर सकते हैं, इससे भी कर सकते हैं, लेकिन फ्री वाला प्लगइन से नहीं कर पाइएगा। तो आपको कोई एक एडन इंस्टॉल करना पड़ेगा या तो आपको एलिमेंटर प्रो आपको यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने एडन को यहाँ पे ऐड किया है और इस प्लगइन को मैं एक्टिवेट कर देता हूँ। जो मैंने पहले प्लगइन इंस्टॉल किया और उसको एक्टिवेट नहीं किया हूँ, इस वाला प्लगइन से मैं आपको बता देता हूँ। इस प्लगइन से आप बहुत ही आसानी से अपने हेडर को क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है कि यहाँ पे एलिमेंट्स किट पे आना है। तो यहाँ पे सब फर्स्ट टाइम में आपको थोड़ा सा सेटिंग्स करना होता है, तो कुछ इस तरह का ऑप्शन शो होगा। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पे जो भी चीजें आपको इनेबल करना है तो इनेबल कर सकते हैं। यहाँ पे जो चीजें प्रो है आप उस प्रो चीज को इनेबल नहीं कर पाएंगेगा। तो यहाँ पे जो चीज फ्री में मिल रहा है आप उसको इनेबल कर सकते हैं। और आपको क्या करना है कि यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर देना है, फिर यहाँ पे नेक्स्ट, फर्स्ट टाइम सिर्फ करना होता है, सेकंड टाइम से आपको नहीं करना पड़ेगा ये सब चीजें। तो यहाँ पे मैंने सारे इसको सेव कर दिया। इसके बाद दोस्तों अपने को ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा हेडर और फुटर का ऑप्शन। तो यहाँ पे हम हेडर और फुटर पे क्लिक कर देंगे। हेडर और फुटर पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अपने को यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो भी आप चीज क्रिएट करेंगे उसका नाम देंगे। तो मैं यहाँ पे हेडर क्रिएट कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे हेडर का नाम दे देता हूँ, हेडर में टाइप कर दिया। उसके बाद हम लोग क्या चीज चाहिए, हेडर चाहिए, तो हेडर पे मैं क्लिक कर दिया। अब इसके बाद यहाँ पे कंडीशन आता है। तो यहाँ पे कंडीशन में यह है कि हम लोग सारे मतलब पूरे पेज पे हम चाहते हैं कि जो हम लोग हेडर बनाए सारे पेज पे हेडर शो हो। तो दोस्त यहाँ पे अपने को एंटायर साइट पे ही रहने देना है। अगर आप सिंगल पेज पे शो कराना चाहते हैं तो यहाँ से नहीं होगा, क्योंकि ये आपको प्रो करने के लिए बोलेगा। तो दोस्त मैं यहाँ पे एंटायर वेबसाइट के लिए बता रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे इसको आप यहाँ पे एक्टिवेट कर देंगे, ऑन कर देंगे। उसके बाद आप यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक कर देंगे। तो इतना काम अपने को करना होता है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे एडिट पे आपको क्लिक करना है। अब आपको एडिट कंटेंट पे क्लिक कर देना है। एडिट कंटेंट पे क्लिक करने के बाद दोस्त यहाँ पे एलिमेंटर का टूल किट यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो अब अपने को यहाँ पे क्या करना है कि आप दोस्त यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे एलिमेंट्स किट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। आप एलिमेंट्स किट पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कैटेगरी चूज करना होता है। तो हमें क्या करना है कि हेडर को क्रिएट करना है। तो यहाँ पे हम हेडर वाले कैटेगरी को यहाँ पे चूज कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने हेडर पे क्लिक कर दिया। अब हेडर वाले कैटेगरी को आप जैसे ही चूज करते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे आपको हेडर टेम्पलेट्स मिल जाते हैं, जिसे आप यहाँ पे पहले से बना होता है उस पर आप एडिट करके आप अपने लिए हेडर को कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पे मैं मान लीजिए कोई एक टेम्पलेट को यूज करता हूँ, तो चलिए यहाँ पे इस वाले टेम्पलेट को मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए यूज कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने उस टेम्पलेट को मैंने इंसर्ट कर लिया। हमने जिस टेम्पलेट को इंसर्ट किया है तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आप यहाँ पे अपना लोगो सेक्शन आ जाता है, जो कि आपकी वेबसाइट का जो भी लोगो हो आप यहाँ पे अपना लोगो को अपलोड कर लीजिए। तो यहाँ पे मैंने अपना लोगो लगा दिया। उसके बाद यहाँ पे मेनू सेक्शन आ जाता है, जो कि यहाँ पे मेनू सेक्शन दिया गया है। अगर आप चाहें तो यहाँ पे कुछ और भी दे सकते हैं। तो यहाँ पे मेनू सेक्शन में मैं यहाँ पे अपना मेनू जो है उसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मेरा जो मेन मेनू है उसको मैं सेलेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक सर्च का आइकन मिलता है, जो कि आप यहाँ से सर्च के आइकन को भी कस्टमाइज कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे एक मोबाइल मेनू आपको मिल जाता है। तो इसके अंदर अगर आप कोई चेंजेस करना चाहते हैं तो आपके पास फुल कंट्रोल है, आप बिल्कुल चेंजेस कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर इसका कोई कस्टमाइज लुक देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं मेनू का। यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है, सेंटर और यहाँ पे अलाइनमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे आप इसका जो भी लाइन एरो देना चाहें दे सकते हैं। उसके बाद इनेबल ऑन पेज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्त आप यहाँ पे रिस्पॉन्सिव ब्रेक पॉइंट भी कर सकते हैं। अगर मोबाइल में ब्रेक पॉइंट आपको करना है तो यहाँ से मोबाइल में ब्रेक पॉइंट भी कर सकते हैं। और यहाँ पे फिलहाल तो टैबलेट में है। और यहाँ पे स्टाइल आपको मिल जाता है, जिसके अंदर आप कलर को मेंटेन कर पाएंगे और इसके फॉन्ट को मेंटेन कर पाएंगे। यहाँ से कलर जो भी बैकग्राउंड कलर देना है तो आप यहाँ से बैकग्राउंड कलर भी दे सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आप। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे बैकग्राउंड कलर भी दे सकते हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ पे बैकग्राउंड कलर देना चाहें तो दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे और भी आपको ऑप्शंस मिलता है जिसे आप यूज कर सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पे मेनू आइटम स्टाइल आपको मिलता है, जो कि आपकी इसका जो फॉन्ट है ना, इस फॉन्ट को आप चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ से कोई दूसरा फॉन्ट यहाँ पे यूज़ कर लूँ तो ये मेरा यहाँ पे दूसरा फॉन्ट भी आ गया। और इस फॉन्ट को अगर मैं बोल्ड करना चाहूँ तो मैं बोल्ड कर दिया। और इसका फॉन्ट का साइज अगर घटाना बढ़ाना है तो वो भी मैं कर सकता हूँ, यहाँ से कुछ इस तरह से कर सकते हैं। और उसका जो कलर है हमें यहाँ से कलर भी चेंज कर सकता हूँ कुछ इस तरह से। तो दोस्त आप इस तरह से अपने पूरे हेडर को कस्टमाइज कर पाएंगे। अगर आप चाहते हैं इसके हेडर का जो बैकग्राउंड कलर है को चेंज करना तो वो भी कर सकते हैं। इसके लिए दोस्त मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और अपना जो हेडर का जो सेक्शन है ना, सेक्शन को मैं सेलेक्ट करता हूँ, पूरा सेक्शन को, और इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे स्टाइल पे क्लिक कर देता हूँ। और यहाँ पे अपना जो भी कलर देना चाहे तो हम लोग यहाँ से कलर दे सकते हैं। जैसे कि दोस्त आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से। अगर दूसरा कलर आप देना चाहे तो दूसरा कलर भी दे सकते हैं। तो यहाँ से कुछ इस तरह से पूरे हेडर को आप कस्टमाइज कर पाइएगा। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल के लिए दोस्त अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है, रिस्पॉन्सिव है। इसके बाद दोस्त अपने मोबाइल के लिए अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे अपने मोबाइल फॉर्मेट में आप देख लेंगे कि आपका जो मेनू है किस तरह से यहाँ पे दिखेगा। तो मोबाइल फॉर्मेट में अपना जो मेनू होगा कुछ इस तरह से दिखेगा। इसको हम लोग कस्टमाइज थोड़ा सा कर लेंगे। तो हम लोग क्या करेंगे कि जो मेरा सेक्शन है इसको मैं थोड़ा सा कम कर लूंगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्त यहाँ पे अभी 100% है तो मैं इसको क्या करता हूँ कि 20% कर लेता हूँ। तो इसको मैं क्या करता हूँ कि 30% यहाँ पे कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्त दूसरा जो कॉलम्स यहाँ पे आता है, इस कॉलम्स को मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे इसको भी मैं 40% कर लेता हूँ। कुछ इस तरह से यहाँ पे आएगा। अगर मैं चाहूँ तो इसको मैं हाइड भी कर सकता हूँ। और जो ये दोनों सेक्शन है ना, मैं इन दोनों को चाहता हूँ कि यहाँ पे मेरा 30 या 40 हो गया तो मैं इसको 30 दे देता हूँ। तो यहाँ पे 100% में 30। अब जो मेरा मेनू है जो यहाँ पे आ चुका है, तो इस तरह से हम इस मेनू को भी कस्टमाइज कर पाएंगे। तो अब यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और थोड़ा सा इस लेआउट के अंदर हम थोड़ा चेंजेस करेंगे। तो दोस्त आप इस तरह से अपने हेडर को अलाइनमेंट कर सकते हैं। अब इस वाले सेक्शन को मैं क्या करूंगा ना, यहाँ पे क्लिक करता हूँ और इसको मैं मोबाइल में हाइड कर लेता हूँ। यहाँ पे रिस्पॉन्सिव आएंगे और यहाँ पे मोबाइल के अंदर इसको हाइड कर देंगे तो ये मोबाइल के अंदर नहीं दिखेगा। आप अपना जो हेडर होगा कुछ इस तरह से दिखेगा। यहाँ पे अपना लोगो दिखेगा और यहाँ पे सर्च का आइकन दिखेगा और यहाँ पे अपना मोबाइल मेनू दिखेगा। तो अगर मैं इसको अपडेट करूं और अपडेट करने के बाद हम लोग चेक करें। अब इसको अपडेट करने के बाद दोस्तों हम अपने वेबसाइट पे आते हैं और इसको एक बार हम रिफ्रेश करते हैं, जो चीज़ हमने चेंजेस किया था वो चीज़ यहाँ पे आया है कि नहीं। अब हम लोगों का जो डेस्कटॉप का मेनू है कुछ इस तरह से दिखेगा और मोबाइल फॉर्मेट में हम लोगों का जो मेनू होगा कुछ मोबाइल फॉर्मेट में कुछ इस तरह से दिखेगा। अब यहाँ पे लाइव आप देख सकते हैं। और इसके अंदर और भी कोई चेंजेस करना चाहते हैं, जैसे कि इस लोगो को आप साइज बढ़ाना चाहते हैं तो आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे आपको विथ मिल जाता है, जैसे कि आप दोस्त देखेंगे अपने लोगों का साइज को कुछ इस तरह से यहाँ से इंक्रीज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो अपना लोगों का जो इसका कंटेनर का हम लोगों ने साइज दिया है तो इस साइज को थोड़ा सा इंक्रीज करना पड़ेगा। जैसे कि मैं इसको 40 कर लेता हूँ, कॉलम्स है ना इसको थोड़ा सा मैं कम कर लेता हूँ, तो यहाँ पे इसको 20 कर लेता हूँ, तो कुछ इस तरह से एक लाइन में आ जाएगा।
कुछ इस तरह से ही दोस्त आप इसको अलाइनमेंट कर पाएंगे। अब यहाँ पे जो आपका सर्च का आइकन है इसको भी घटा बढ़ा सकते हैं, इसका कलर भी आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ से जो भी आप कलर देना चाहें, जैसे व्हाइट देना चाहें या रेड देना चाहें, जो भी आप कलर देना चाहें आप इस तरह से यहाँ से कलर चेंज कर सकते हैं। इस तरह से आप यहाँ से कलर भी चेंज कर सकते हैं। अब इसके बाद इसका जो आइकन यहाँ पे लगा हुआ है ना, आप इस आइकन को भी चेंज कर सकते हैं। इस आइकन को भी दोस्त आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं और यहाँ पे जो भी आप कलर देना चाहें दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो आइकन का अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको स्टाइल में आना पड़ेगा। स्टाइल में आने के बाद दोस्त यहाँ पे जो कलर का ऑप्शन है ना, यहाँ पे आप कलर कर सकते हैं। इसका जो भी कलर आप देना चाहें तो कुछ इस तरह से आप कर सकते हैं, अपने तरीके से फुली कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे कोई और मेनू लगाना तो वो भी लगा सकते हैं। और इसके बाद दोस्त आप यहाँ पे इसको अपडेट कर दीजिए। और यहाँ पे जो कंटेनर है ना, इसका कंटेनर का बॉर्डर वॉर्डर देना चाहें तो आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है। आप इसके स्टाइल में आइए और यहाँ से बॉक्सेस बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ से कुछ इस तरह से कर सकते हैं। शेडो देना चाहते हैं तो कुछ इस तरह से आप शेडो भी दे सकते हैं, यहाँ पे सॉलिड कर सकते हैं, तो कुछ इस तरह से यहाँ पे कर सकते हैं दोस्त। अब यहाँ पे मैंने जो चेंजेस किया है, अभी इसको एक बार हम रिफ्रेश करके यहाँ पे देख लेते हैं। मैंने जो चेंजेस किया है कुछ इस तरह से यहाँ पे चेंजेस दिख रहा है। अगर आप दोस्त इसको स्टिकी करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। तो दोस्त आप इस तरह से अपने वेबसाइट का हेडर जो है उसे कस्टमाइज कर पाएंगे। तो दोस्त अगर आपको कस्टमाइज करने में कोई इशू आता है, कोई प्रॉब्लम आता है तो दोस्त आप कमेंट जरूर कीजिएगा, उसका मैं रिप्लाई देने का जरूर कोशिश करूंगा। तो दोस्त आप इस तरह से अपने वेबसाइट का जो हेडर है उसे कस्टमाइज कर पाइएगा। और दोस्त आप इस चैनल पे नए आए हैं तो दोस्त आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में इस वीडियो को भी प्यारा सा लाइक कर दीजिए और साथ में एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए, ताकि इस तरह की वीडियो बनाने में हमें मोटिवेशन मिलता रहे। अगर दोस्त आप इस चैनल को पहले से सब्सक्राइब कर रखे हैं तो उसके लिए thank you, साथ में नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिएगा। चलिए दोस्त फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद।